हरे कृष्णा, कैसे हैं आप सभी? I believe आप सब बढ़िया होंगे। आज की रीडिंग में हम देखेंगे कि आपके फ्यूचर SPOUSE, ठीक है, BEFORE Love Confession, जब वो अपने प्यार का इजहार तक नहीं करेंगे आपसे, उससे पहले उनकी क्या Hidden Feelings होगी आपको लेकर, अगर कोई आपको पसंद करता है तो, ठीक है, उनको मतलब कि जेलस फील होता होगा, या वो आपको लेकर प्रोटेक्टिव हो जाते होंगे, या फिर वो कैसा रूड रिएक्ट करते होंगे, या आपको थोड़ा कन्विंस करते होंगे, मतलब क्या करा करेंगे ना वो, थोड़ा आपको कैसे मतलब वो अवेयर करा करेंगे, क्या करा करेंगे, आज की इस रीडिंग में हमें देखेंगे। तो बहुत ही स्वीट टॉपिक है आज का, बहुत ही प्यारा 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 सा टॉपिक है आप लोगों की तरह बिल्कुल। <laughs> चलिए देखते हैं कि क्या आती है आप लोगों के लिए रीडिंग। सबसे पहले हम कार्ड्स को शफल कर लेते हैं और फिर हम रीडिंग करेंगे शुरू, ठीक है। भगवान का नाम लीजिए। ठीक है, तो दो कार्ड्स आए हैं बहुत अपोजिट्स बिल्कुल। <laughs> जैसे यहाँ पे आए इमोशनल विड्रॉल, ये बिल्कुल एक सैड एनर्जी आ रही है, और यहाँ पे लाइट कार्ड आ रहा है, ये बहुत ही हैप्पी एनर्जी आ रही है। तो दोनों ही काफ़ी अपने अपने हिसाब से अलग अलग कार्ड्स आए हैं, अलग अलग एनर्जीज आई हैं। आप देख सकते हो कौन सा आपको अपनी ओर बुला रहा है कार्ड, ठीक है। और अगर आपने बर्थ मंथ के अकॉर्डिंग भी करना है तो ध्यान से सुनिएगा। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, ठीक है। देख लीजिए आपका कौन सा पाइल है, मैं मिलूँगी आपको आपकी रीडिंग में। राधे राधे पायलवान, चलिए देखते हैं आज की रीडिंग। आपके फ्यूचर SPOUSE की Hidden Feelings आपको लेकर, अगर कोई आपको पसंद करता है और वो भी BEFORE Love Confession, ठीक है, उनकी क्या जान निकला करेगी। <laughs> चलिए देखते हैं। सबसे पहले लेंगे भगवान का नाम, फिर उसके बाद आपकी रीडिंग करते हैं शुरू, ठीक है। एक साथ लेते हैं पहले प्रभु का नाम।
ठीक है, okay, six of swords, okay, three of swords and the magician, okay. इसमें से भी देख लेते हैं साथ ही साथ, फिर बाद में देखा नहीं जाता तो साथ ही साथ देख लेते हैं इसमें से भी। हम्म। ठीक है, तो जैसे ना आपने पहला कार्ड जो आपका आया है या आपने सेलेक्ट किया इमोशनल विड्रॉल, एक चीज़ तो क्लियर है कि ना आपके जो SPOUSE होंगे ना वो आपको लेकर थोड़े सेंसिटिव होंगे, ठीक है, वो आपको लेकर थोड़े से इमोशनली कंसर्न्ड हमेशा रहते होंगे। आपके साथ ना उनकी एक अलग ही कनेक्टिविटी होगी, आपके साथ वो बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा होता है ना कि धीरे धीरे क्या होता जाएगा कि वो ना मतलब आपके साथ ज़्यादा रहा करेंगे, आपसे ज़्यादा बात किया करेंगे, आपके साथ अपनी फीलिंग्स को ज़्यादा शेयर करा करेंगे। तो अगर इस कन्वर्सेशन के बीच या इस टाइम फ्रेम के बीच अगर कोई तीसरा आप लोगों के बीच में आता है ना और वो आपको, मतलब उनको अगर ऐसा अंदर से सेंस हो रहा है कि ये व्यक्ति आपकी ओर एक लव प्रपोजल लेकर आया है कि ये शुरुआत दोस्ती से करेगा एंड then उसके बाद ये सब सोचेगा, तो ये ऐसे लोगों से ना काफ़ी ज़्यादा मतलब थोड़ा इनसिक्योर हो जाते होंगे। मतलब सपोज़ ये समझ लीजिए थोड़ा सा इनके अंदर ना चिड़चिड़ापन आ जाता होगा और थोड़ा सा ये जैसे उस व्यक्ति का नाम सुनते ही थोड़ा सा चिड़चिड़ाने से लग जाया करते होंगे, उस व्यक्ति के बारे में ज़्यादा बात नहीं किया करते होंगे, टॉपिक चेंज कर लिया करते होंगे, कभी-कभी है ना अपनी फीलिंग्स को छुपाने लग जाते होंगे, कभी-कभी आपसे थोड़ा कम बात किया करते होंगे। आपको जब पता चलता होगा कि इनके काम में भी इनका पूरी तरीके से मन नहीं लग रहा है तो ऐसा भी होता होगा कि इनका कभी-कभी अपने काम में भी मन नहीं लगता होगा, ठीक है। अगर कोई भी आता है आप दोनों के बीच, आप दोनों की प्राइवेसी को ख़राब करने के लिए, ओके, तो ये किसी हक से तो नहीं बोल सकते क्योंकि BEFORE Love Confession आपके और आपकी नज़रों में ये आपके अच्छे दोस्त होंगे, लेकिन इनकी नज़रों में आप इनका फ्यूचर होंगे, क्योंकि we have the memories of love. तो उनके साथ आपके साथ बिताए हर एक पल उनके लिए बहुत इम्पोर्टेंट होगा और वो ऐसे पलों को आगे और भी जीना चाहेंगे। वो नहीं चाहेंगे कि मतलब कोई ये पल उनसे छीन के लेकर जाए, ठीक है। तो उन्हें नहीं पसंद है कि कोई भी आपको ऐसा चेज़ करे, आपके पीछे भागे, आपको you know ऐसा अट्रैक्ट करने की कोशिश करे। ऐसे लोगों से ये बहुत चिड़चिड़ाने से लग जाते होंगे। और अगर देखें तो ना ये थोड़ा सा ना मतलब आ, जैसे आपसे अगर मिल रहे हैं तो कम बोल रहे हैं, आपकी ज़्यादा सुन रहे हैं, चेहरे पर इतनी हंसी नहीं है, थोड़ा बीमार से भी हैं और बताए वैसे हर चीज़ बताते हैं, लेकिन अगर कुछ ऐसा हो जाता होगा ना तो बताया नहीं कि कैसे बीमार हो गए, फिर आपकी डांट भी खा ली, फिर भी कुछ नहीं कहा, तो ये थोड़ा वियर्ड एक्ट करने लग जाते होंगे। और अगर देखें तो मतलब आपको ना एक थोड़ा सा ये दिखने लग जाता होगा कि अगर मैं किसी तीसरे व्यक्ति का नाम भी लेता हूँ या लेती हूँ इनके सामने, स्पेशली अगर वो व्यक्ति इनकी नज़रों में खटका हुआ है, तो ऐसे व्यक्ति का नाम सुनते ही ना ये मतलब उस कन्वर्सेशन को आगे बढ़ाना ही नहीं चाहते हैं, तो कुछ और बात करते हैं, मुझे इस बारे में कोई बात नहीं करनी, अरे मुझे उसके बारे में क्या, वो मुझे उससे कोई मतलब नहीं, तुम्हारा मैटर है, मुझे उसमें कुछ नहीं पढ़ना। तो ऐसा थोड़ा सा इस तरीके से बोलने लग जाते होंगे, ठीक है, जैसे इंटरेस्ट नहीं दिखाते होंगे। थ्री ऑफ सोर्ड्स। अच्छा, आपसे ना एक चीज़ कहते होंगे कि ना ऐसे देखो, मुझे तो वो ट्रस्टवर्दी लगते नहीं हैं, तुम्हें विश्वास करना है तुम कर रहे हो या तुम करना चाहते हो वो तुम्हारी अपनी मर्ज़ी है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि हमें हर किसी पर ऐसे ट्रस्ट करने कर लेना चाहिए। हाँ, मेरी और तुम्हारी बात अलग है, लेकिन वो थोड़ा सा ना तुम बुरा मत मानना, लेकिन तुम्हारा वो जो नया दोस्त या वो जो नई दोस्त है ना, मुझे वो ठीक नहीं लगते हैं। मतलब वो ना अपनी फीलिंग्स भी बता दिया करेंगे कि उन्हें ना कुछ सही नहीं लग रहा, उन्हें कुछ ठीक नहीं लग रहा, ऐसे बोला <laughs> करते होंगे, जिससे कि आप पहले ही ऐसे व्यक्ति से दूर हो जाएं। नाइन ऑफ वॉन्ड्स। अच्छा, जैसे कभी कोई बात ऐसी हुई कि उस व्यक्ति ने कहीं ऐसे ना आउटिंग के लिए सबको बुलाया है, आपको भी बुलाया है, तो आप अपने पार्टनर को बता रहे हो या मतलब अपने फ्रेंड को जो आपके होने वाले वुड बी SPOUSE है उनको बता रहे हो कि ऐसे ऐसे है, तो मुझे नहीं लगता कि जाना चाहिए। आप वो कह रहे हैं हाँ बिल्कुल सही सोच रहे हो तुम, बिल्कुल नहीं जाना चाहिए, ऐसे थोड़ी किसी के साथ ऐसे ही चले जाओ। तो आप उनसे कह रहे हो कि नहीं, अगर तुम साथ होते तो शायद मैं चल भी लेती या चल भी लेता, क्योंकि कोई अपना नोन भी होना चाहिए ना साथ में, कोई ट्रस्टवर्दी इंसान। तो बड़े खुश हो जाते होंगे जब ना आप उनकी तारीफ़ करा करते होगे ना और आप उन्हें स्पेशल फील कराते होगे, आप उन्हें ये रिफ्लेक्ट करोगे कि किसी के आने जाने से उनकी जगह जो है आपके दिल में कभी भी बदलने वाली नहीं है, ठीक है। अंदर ही अंदर से आप दोनों जानते तो होंगे कि आप दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं, आप दोनों एक दूसरे को आगे जाकर ज़रूर ये बात बोलेंगे, ठीक है, एक दूसरे से कन्फेस करेंगे। बट आपके SPOUSE को ना, आपके वुड बी SPOUSE को हमेशा ये लगा करेगा कि मुझे ना ये सब शांति से करना है, मतलब ऐसा नहीं कि बहुत हाबड़ ताबड़ में या किसी के आने से किसी के जाने से मैं अचानक से बोल पड़ूँ कि मुझे तुमसे प्यार है और मैं तुम्हारे साथ आगे ऐसे रिश्ता बढ़ाना चाहूँ। नहीं, वो बिल्कुल शांति से इन सब चीज़ों को करना चाहेंगे, जिससे कि किसी तीसरे इंसान को ना भनक तक भी ना हो कि आप दोनों रिलेशनशिप में हैं, आप दोनों के बीच कुछ ऐसा है, ठीक है। रिकग्निशन रिवॉर्ड, वो हमेशा से यही चाहा करते होंगे कि ना आपकी नज़रों में ना वो हमेशा पहले नंबर पे रहें, उनसे ऊपर कोई ना आए। <laughs> वो हमेशा यही चाहते होंगे कि अगर मान लो कोई दूसरा तीसरा आ रहा है इंसान, है ना, आप आजकल वो बहुत ज़्यादा ना आ, उसकी बातें आप कर रहे हो कि वो मुझे इस तरीके से हेल्प करते हैं, नहीं वो एक अच्छे इंसान है, वो एक अच्छी इंसान है, तो इस चीज़ को लेकर भी ना शांति से सुन लिया करते होंगे, लेकिन टॉन्ट भी मार दिया करते होंगे कि हाँ अब तो मेरे से भी बेहतर कोई है, चलो I feel happy कि आ, कभी अगर मैं कुछ नहीं कर पाया या नहीं कर पाया तो वो तो है ना एटलीस्ट तुम्हारी हेल्प करने के लिए, या अम, अच्छे इंसान <laughs> ऐसे ना टॉन्ट मार दिया करेंगे। टेम्पटेशन का कार्ड है तो टेम्पटेशन से कह सकते हैं गुस्सा तो उनको बहुत आया करेगा। मैं साफ साफ सीधा सीधा बताऊँ ना, उनका मन करा करेगा कि उसको जाकर ना उसका मुंह तोड़ दें। <laughs> अगर कोई आपको ऐसे प्रपोज़ करता है या ऐसा ना थोड़ा रोमांटिकली बात कर रहा है, इस तरीके से ऐसा कर रहा है, उसकी मतलब वर्ड्स में उसके बिहेवियर में नज़र आ रहा है कि वो कितना ज़्यादा आपको मतलब इम्पोर्टेंस दे रहा है, ठीक है, तो उनको गुस्सा तो बहुत आया करेगा। वो बिल्कुल नहीं चाहते होंगे कोई भी उनको आपसे अलग करे, वो बिल्कुल नहीं चाहते होंगे, लेकिन वो उस टाइम पे कुछ कर नहीं पाते होंगे ना। ऐसा नहीं कि भाई बस ये कर दो या वो कर दो, वो ऐसा नहीं कर पाते होंगे। तो इसीलिए ना वो हमेशा ना आपको वो करा करते होंगे, आपको समझाया करते होंगे कि ऐसे किसी पे ट्रस्ट नहीं करना, सेंस हुआ है तुम्हें उनसे बात नहीं करनी चाहिए।
मुझे
और जब ये दो तीन बारी रिपीट होगा ना, जब आपको ऐसा लगेगा कि किसी के भी आने से ना ये पता नहीं इनको क्या होने लग जाता है, ये मुझे इतना कन-, इतना अश्योर क्यों करने लग जाते हैं, इतना समझाने क्यों लग जाते हैं, तो फिर आपको हल्का हल्का हिंट मिलेगा कि प्यार की शुरुआत हो चुकी है इनकी तरफ से आपके लिए।
और ना आप इनसे बातों में कह भी दिया करते होगे कि, या फिर ये भी शायद बातों बातों में कह दिया करें कि अगर कोई बेटर ऑप्शन है तो मेरे से तो बेटर ऑप्शन तो मुझे कोई यहाँ आसपास नज़र नहीं आ रहा है। तो आप कह रहे हो किसके लिए? नहीं, किसी के लिए नहीं, लेकिन हाँ एज आ फ्रेंड मतलब कोई बेटर ऑप्शन मुझे तो नज़र नहीं आ रहा है। मैं ही हूँ एक अच्छा फ्रेंड तुम्हारे लिए, मैं ही हो सकती हूँ एक अच्छी फ्रेंड तुम्हारे लिए, ठीक है। हाँ कोई और भी हो तो इट्स ऑल राइट, चलेगा मुझे, लेकिन मुझे नहीं पसंद है कि आ, मैं अपना बेस्ट फ्रेंड किसी के साथ वो करूँ। नहीं नहीं, तुम कोई ऐसा ना बांटने वाली चीज़ नहीं हो, तुम मेरे लिए ही हो बस, और आ, तुम मेरे सिर्फ मेरे फ्रेंड हो और किसी के नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से जब वो ऐसा बोला करते होंगे ना, आपको हल्का हल्का हिंट मिल जाया करता होगा कि इनकी तरफ से प्यार की शुरुआत हो सक हो चुकी है, और इसीलिए ये काइंड ऑफ जेलसी आ रहा है, प्रोटेक्टिवनेस आ रहा है। हर बार कोई आ रहा है तो आपको वो समझा रहे हैं, आपको उससे हल्का हल्का ना प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा नहीं वो आपको बात करने से रोक रहे हैं, नहीं, वो बस थोड़ा सा ना मतलब थोड़ा अपनी तरफ से मिर्च मसाला डाल के <laughs> सो सॉरी, लेकिन अपनी तरफ से मिर्च मसाला डाल के ना वो थोड़ा आपको ऐसे लोगों से अलग कर रहे हैं, थोड़ा थोड़ा ऐसे लोगों से डिस्टेंस क्रिएट करवा रहे हैं, ठीक है। क्योंकि उनको ये है ना कि भाई उनकी जगह बनी रहे, उनकी जगह बनी रहे, उनके साथ आप रहो, आपको कोई ऐसा नहीं चेज़ करके लेकर जाए, ठीक है। तो शुरुआती जो जब कहते हैं ना इमेच्योर लव होता है, जब बिल्कुल ऐसा होता है ना कि अभी प्यार जो है वो चरम सीमा तक नहीं पहुँचा है, अभी वो शुरुआती स्टेज है, तो ये शुरुआती स्टेज की बात आ रही है। इनफैक्ट जब आप दोनों एक दूसरे से भरपूर प्यार करने लग जाएंगे, जब आप दोनों अंडरस्टैंड करने लग जाएंगे एक दूसरे को, तब तो इन सब चीज़ों का सवाल ही नहीं उठेगा, क्योंकि तब आप दोनों को पता होगा कि yes we are in unity, ठीक है, हम दोनों ही हैं एक दूसरे के लिए, और ये तो हमारी आंखों से देखकर पता लगता है। तो मतलब तब ये सब चीज़ें नहीं हुआ करेंगी, लेकिन ये स्टार्टिंग स्टेज में हुआ करेगा जब प्यार की नई नई शुरुआत होगी। ओके, बहुत अच्छी सी प्यारी सी ये रीडिंग आई है। मतलब उनके कुछ दिल में जो भरी चीज़ें थी ना वो आज बाहर निकल के आई हैं। बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो मैं यहाँ नहीं बता सकती हूँ, लेकिन हाँ वो जेलस हो जाते होंगे, वो आपको प्रोटेक्ट ज़्यादा करने लग जाते होंगे, हर चीज़ को लेकर ना बड़े पंचुअल होने लग जाया करते होंगे। मतलब किसी भी कहते होंगे कि अगर कोई काम हो तो मुझे ही वो कॉल करना, मुझे ही बताना, आ, मैं उस काम को बहुत अच्छे से कर दूंगा, तुम्हें तो पता ही है ना मेरे कितने कॉन्टैक्ट्स हैं और ये है वो है, मैं तो हर जगह से हर चीज़ कर सकता हूँ, कर सकती हूँ, तुम्हें तुम्हें मुझ पर विश्वास भी है, तो तुम्हें किसी और की तरफ जाने की ज़रूरत है नहीं, ठीक है। तो ऐसे भी कभी-कभी आपको कहा करेंगे।
अब यहाँ से देखिए ये इमोजी आया तो देखो कितना ज़्यादा ये सैड फील कर रहे हैं कि कोई क्यों आ रहा है उन दोनों के बीच, कोई क्यों आ रहा है। <laughs> ठीक है, मतलब इनको नहीं पसंद है ना कोई भी बीच में आप दोनों के ऐसे आए, ठीक है। एंड ज़रा सा इश्क जताना भी सीख लो, अगर इश्क है तो बताना भी सीख लो। तो ये आपके लिए ना एक गाइडेंस है उनकी तरफ से कि भाई अगर आप उनसे प्यार करते हैं तो थोड़ा जताना भी सीख लीजिए, थोड़ा बताना भी सीख लीजिए, है ना। बाय your side always, वो हमेशा आपकी तरफ कर रहेंगे। और पता है ऐसे लोगों के सामने तो ना वो आपकी ना बड़ाई ज़्यादा करा करेंगे कि मुझे पता है इसको ऐसे लोग पसंद नहीं है, I know she doesn't like this, he doesn't like this, she likes this, he likes that, मतलब वो ऐसा बोलने लग जाया करते होंगे, जिससे कि ना सामने वाला अगर कोई तीसरा बंदा आया ना उसको वो अंडर कॉन्फिडेंट हो जाए, वो ना मतलब उसमें कॉन्फिडेंस ही ना रहे। <laughs> तो बड़ा करेगा प्यार की बात, ठीक है। तो मतलब आप देख रहे हो वो कितना करा करेंगे। शोर वाली इस दुनिया में सुकून भरा लम्हा हो तुम, देखा, शोर वाली इस दुनिया में सुकून भरा लम्हा है आप इनके लिए। ओके, हेल्दी एडजस्टमेंट्स, एडजस्टमेंट्स वो कर लेंगे, ठीक है। अगर आपका कोई नया दोस्त बन रहा है या बन रही है, कोई व्यक्ति आपकी ओर ज़्यादा अटेंशन, आपको ज़्यादा मतलब इम्पोर्टेंस दे रहा है, ओके, सोचेंगे कितने दिन और, बस तेरे कुछ ही दिन रह गए, फिर फिर तेरा टाटा बाय बाय हो जाएगा। <laughs> ऐसे कहते होंगे, एक मैं और एक तुम, दोनों मिले इस तरह। ओके भाई ठीक है, तो ये सॉन्ग आ रहा है सुन लेना अगर मन करे तो। बड़े वो हैं ये, कहते हैं ना बड़े मतलब छोटे बेबी, सिंपल लिविंग। हाँ मतलब देखो एक चीज़ बहुत अच्छी है, किसी के आने किसी के जाने से ना ये अपना व्यवहार या अपनी रहन सहन नहीं बदलने वाले। अगर मान लो कोई बहुत ही ज़्यादा ऐसा व्यक्ति आ रखा है जो बिल्कुल ऊपर से नीचे तक बस लदा पड़ा है हर एक, हर एक ना बस शो ऑफ वाली चीज़ों से, तो ऐसा नहीं कि खुद भी ऐसे ही बन जाएंगे। होता है ना कि वो ऐसा तो मैं भी ऐसा बन जाऊँ, फिर टक्कर का कंपटीशन हो, ऐसे वो बिल्कुल नहीं करेंगे। आपको ये चीज़ बहुत अच्छी लगेगी कि वो ना मतलब किसी के बाहरी रूप से वो ना ही आकर्षित होते और ना ही प्रभावित होते, ना ही उस जैसे बनते और ना ही उसकी ओर बढ़ते। आपको ये क्वालिटी उनको उनकी बहुत अच्छी लगेगी, ठीक है। और let's see, नहीं होगा अन्याय, देखा उनके साथ तो ये टोटल अन्याय होगा अगर कोई उनके बेस्ट फ्रेंड को कोई छीन के लेकर जाएगा तो। <laughs> अगर मैं कॉमन लैंग्वेज में बोलूँ ना, सीधी सी बात है, मैं अपना बेस्ट फ्रेंड से शेयर नहीं कर सकता, मेरा बेस्ट फ्रेंड मेरी बेस्ट फ्रेंड है, ठीक है, वो कोई चीज़ नहीं है जो हर जगह शेयर करेंगे, मेरी बेस्ट फ्रेंड सिर्फ मेरी बेस्ट फ्रेंड है। तो मतलब वो इस तरीके के होंगे। अगर मैं बिल्कुल कॉमन लैंग्वेज में बोलूँ ना, बिल्कुल ऐसे, तो बिल्कुल ऐसे ही होंगे वो। टी के एल उनके नाम में शायद आता हो, ठीक है। और तलाशे मेरा दिल तुम्हें और धड़कन हर पल तेज़ हो जाए तेरा नाम सुनते। तो उनकी तो भाई धड़कनें तेज़ हो जाती होंगी जब वो आपका नाम सुना करेंगे ना। बहुत ज़्यादा ना वो आपके लिए बस आप नहीं समझ सकते ना वो कितना आपसे प्यार करने लग जाएंगे। Hey I want to spend my whole complete life with you. वो तो आपके साथ पूरी ज़िंदगी बिताने को अब सोच रहे हैं। और अगर इस बीच में कोई ऐसा आ, क्या कहते हैं लल्लू पंजू कोई इंसान आता है, लल्लू पंजू इंसान, तो उसको तो ना ये मार गिरा फेंकेंगे। <laughs> तो ये थी आज के बहुत ही मतलब स्वीट टेस्ट रीडिंग। अगर आपको अच्छी लगी हो लाइक से कमेंट जरूर करेगा। अभी के लिए बाय, ठीक है, जय श्री राधे कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे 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 पाल टू। चलिए देखते हैं आज की रीडिंग, देखते हैं आपके SPOUSE की हिडन फीलिंग्स आपके लिए। अगर कोई आपको पसंद करता है या कोई तीसरा आप दोनों के बीच आता है ना, तो मतलब वो भी BEFORE Love Confession, तो फिर वो क्या क्या कैसे कैसे मतलब आपको कन्विंस करा करेंगे। <laughs> हाँ, आज की रीडिंग में देखेंगे। बहुत प्यारी रीडिंग आई थी पाइल वन, पाइल टू आपके लिए भी देखते हैं कैसी आती है रीडिंग। सबसे पहले हम लेंगे भगवान का नाम, फिर आपकी रीडिंग को करेंगे शुरू। एक साथ लेते हैं पहले प्रभु का नाम। ओके, इसमें से भी देख लेते हैं, नहीं तो फिर रह जाते हैं देखने। इसमें से भी साथ ही साथ निकाल लेते हैं कार्ड्स। हम्म, उनकी तो भैया नींदें उड़ जाया करती होंगी, लिटरली उनकी तो नींदें उड़ जाया करती होंगी। अगर कोई आप दोनों के बीच ऐसे आता है ना, उनको तो घंटों घंटों नींद नहीं आया करती होगी, घंटों घंटों, ठीक है। तो सबसे पहला तो जो मुझे यहाँ नज़र आ रहा है ना कि वो जैसे ना उनका व्यवहार ऐसा होगा, वो हंस हंस के बहुत बातें किया करेंगे, लेकिन अगर कोई ऐसा तीसरा बीच में आ जाता है ना तो, और अगर वो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम क्रिएट करता है कि मतलब कुछ ज़्यादा ही वो नो बिल्कुल आशिकों वाला बिहेव कर रहा है, इतना भी क्या, हर चीज़ पर स्टेटस लगाना, हर चीज़ पर ये करना वो करना, इतना भी क्या, आपको इतनी आ, वो you know कहते हैं ना बहुत ज़्यादा आप पर ही क्यों इतना फोकस कर रहा है वो, है ना, तो उनको ना ये चीज़ पसंद नहीं आती होगी, मतलब कोई भी इस तरीके से करे। और मान लो अगर कोई ऐसा व्यक्ति मिलता है ना कभी उनके सामने जो हर चीज़ पर आपका स्टेटस लगा रहा है मान लो, या हर चीज़ पर आपको मतलब हर चीज़ में जल्दी है उस इंसान को, हर हर से पहले पहले आना है, बर्थडे आया तो पहले विश करेगा, गिफ्ट देगा तो सबसे पहले देगा या देगी, स्टेटस लगाएगा तो आपका लगाएगा, साथ फ़ोटो खिंचवाएगा तो इतना खुश होकर खिंचवाएगा जैसे पता नहीं क्या चल रहा हो। तो मतलब अगर ऐसा होता है ना, बहुत, मेरे को मैं कॉमन लैंग्वेज में बिल्कुल समझा रही हूँ आपको, इनकी जो होगी मतलब जो नॉर्मल बंदा जिस टोन में बात करता है, ठीक है, तो ये इनको ना ये बिल्कुल भी पसंद नहीं आएगा। ये ऐसे लोगों से अगर मिल भी गए ना कभी ऐसे किसी इंसान से, तो ये उसको भी सुना देंगे क्या चल रहा है तेरा आजकल, ये तूने क्या लगा रखा है, ये ड्रामेबाजी क्या चल रही है। हाँ मैं बहुत दिन से नोटिस कर रहा हूँ या बहुत दिन से नोटिस कर रही हूँ। और अगर तू ये पूछे कि मैं क्यों पूछ रहा हूँ, मेरा हक क्या बनता है, तो मेरा पूरा हक है, क्योंकि तुझसे भी पहले भाई ये मेरी दोस्त है और ये मेरा दोस्त है, तो मुझे अपने दोस्त का पूरा ख्याल रखना है, चाहे उसकी रिस्पेक्ट हो, उसकी इमेज हो या कुछ भी हो। और मैं किसी भी ऐसे लल्लू पंजू को या किसी भी ऐसे तीसरे बंदर बंदरी को ऐसे बीच में नहीं आने देना चाहता, ठीक है। तो मतलब ये बिल्कुल ना मतलब ऐसा बोलने लग जाते होंगे <laughs> थोड़ा इनकी लोकल लैंग्वेज में थोड़ा सा जो आ, बोला जाता होगा ना, मतलब बांदर हो रहा है <laughs> बांदरी हो रही है, ठीक है, मतलब जो भी इनकी लोकल लैंग्वेज होगी, मेरे को तो ये दो ही शब्द नज़र आए अभी, ठीक है। लेकिन हाँ, अगर इनकी लोकल लैंग्वेज में जो भी थोड़ा फनीएस्ट वर्ड होगा, ठीक है, या जिस जिससे भी ये बोला ऐसा करते होंगे, तो ये ऐसा बोलने लग जाते होंगे। और आप चाहे एक कोने में बैठ के हंसते रहो, इनको गुस्सा आता रहेगा, तुम्हें तो हंसी आ रही है, नहीं तुम तो हंस लो बस, तुम्हें नहीं पता कि मेरे पे क्या बीत रही है। अच्छा क्या बीत रही है, आप पूछो क्या बीत रही है तुम पे, अरे तुम जाने दो, तुम नहीं सोचोगे, तुम नहीं समझोगे, बड़े लोग बड़ी बड़ी बातें। <laughs> आप कह रहे हो तुम बड़े लोग और तुम बड़ी बड़ी बातें कर रहे हो, जो छोटे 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 लोगों को समझ में भी नहीं आती क्या तुम्हारी बड़ी बड़ी बातें, ठीक है। तो ऐसा ना अक्सर खींचा तानी आप दोनों के बीच में चलती कि यही जो होगी ना खट्टी मीठी नोक झोंक, अरे खट्टी मीठी नोक झोंक आपके साथ करने में उनको मज़ा आता है। अगर कोई तीसरा ऐसे बीच में आए ना तो समझ लो यार पूरा स्वाद बिगाड़ दिया, सच में उनका तो यही मानना होगा। इसीलिए ये प्यार की जो डिश पक रही है धीरे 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 धीरे, और जब ये पूरी पक जाएगी, मतलब जब प्यार बिल्कुल चरम सीमा पे पहुँचेगा, तो इस बीच थोड़े थोड़े ऐसे इंग्रेडिएंट्स आएंगे जो दाल को ख़राब करना चाहेंगे, ऐसे कंकड़ भी आएंगे जो दाल में डलना चाहेंगे, लेकिन उनको ये मार गिरा फेंकेंगे, ठीक है, दूर गिरा फेंकेंगे ऐसी चीज़ों को। तो इसीलिए ये सीधा कभी कभी डायरेक्ट भी सुना दिया करते होंगे, वॉर्न कर दिया करते होंगे, और ये ऐसे लोगों को लेकर ना थोड़ा सा ना मतलब ऐसे ही रहते होंगे, अरे क्या उसकी बात करनी, अपने लेवल के लोगों की बात करो ना, <laughs> ऐसे बोलने लग जाते होंगे। तो आपको लगता होगा बहुत एरोगेंट हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा ना मतलब इनमें घमंड आ गया है। तो कहते होंगे कोई दिक्कत नहीं है, अगर तुम्हें ऐसा लग रहा है लगता रहे, लेकिन मेरे को ऐसे लोगों से ना मतलब यार मिलना, ऐसे लोगों से बात करना बिल्कुल भी पसंद नहीं है जो इतना किसी के साथ चिपकू चिपकू हैं, ठीक है। तो ऐसे। और जैसे भी आप the knight of pentacles, तो नाइट ऑफ पेंटिकल्स से मुझे ये बात नज़र आती है कि ना वो थोड़ा सा ना इस चीज़ का भी ना शो ऑफ सा करने लग जाएंगे कि मेरा परिवार तो इसको जानता है, मतलब मेरा परि-, मेरा परिवार और इसका परिवार तो हम दोनों को जानते हैं, हम दोनों तो बहुत ज़्यादा एक दूसरे को समझते हैं, और मुझे नहीं लग रहा कि उसको तुम में कुछ इंटरेस्ट होगा, तुम्हें तो अपने ना थोड़ा साइड ही हो जाना चाहिए। मतलब सामने वाले को पहले ही अंडर कॉन्फिडेंट कर देना कि अगर तू इसको लाइन मारना चाहता है ना तो पहले ही नहीं तेरी तेरी लाइन कट जाएगी। <laughs> तेरी लाइन कट जाएगी, फिर तू देख लियो तेरे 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 क्या होगा, ठीक है। तो ये थोड़ा सा ना ऐसे कभी कभी बोल दिया करना कि तुम्हारे मन में अगर कुछ भी ऐसा है ना तो ऐसा कभी लाना मत, क्योंकि ये गलत है, ये है भी गलत और ऐसा तुम्हारे से कुछ होगा भी नहीं, ठीक है। बोले इतना ये बोल दिया करते होंगे, जब आपको आगे बताया करते होंगे तो आप कहते हो कि तुम किस बिहाफ पे बोल रहे हो कि मुझे वो पसंद है कि मुझे वो पसंद नहीं है। आपके जो भी मतलब वुड बी SPOUSE होंगे, अभी तो वो है नहीं, ठीक है, तो अभी तो वो दोस्त हैं, तो ऐसी आपने नॉर्मली बात, आप, आप कहते हो तुम्हें कैसे पता, वो कह रहे हैं कि मुझे सब पता है, ठीक है, मुझे अपने दोस्त के बारे में सब कुछ पता है कि उसे कौन पसंद कौन पसंद नहीं है। अच्छा तो तुम बता दो मुझे कौन पसंद है। वो कह रहे हैं कि वक्त आएगा ना, वक्त बताएगा कौन पसंद है किसको। <laughs> ठीक है, मतलब ऐसे वो कभी कभी बात करते होंगे ना, आपको बहुत सिल्ली लगता होगा, बहुत ज़्यादा ऐसा लगता होगा क्या कर रहे हैं ये, लेकिन हाँ अंदर ही अंदर आप दोनों जानते होंगे कि आप दोनों एक दूसरे को ना प्रोटेक्ट करने की कोशिश करो। कभी कभी आप कहते भी होंगे हाँ अगर कोई मेरे से ऐसे चिपक चिपकता है तो तुम्हारी नहीं, तुम्हारी जान नहीं निकलती है, तो हाँ हाँ ठीक है ठीक है, it's all. हाँ तो ये सेम मेरा ही हाल हो रहा है, जो तुम्हें फील होता है ना उससे तो कई गुना सैड फील, बैड फील मुझे हो रहा है कि मेरे रहते कोई ऐसा क्यों आए आ रहा है, मेरे रहते कोई ऐसा आ भी कैसे सकता है।
मुझे बिल्कुल वो पूरी पावर मिली होती ना तो अभी तक तो मैंने इसका ना बस तिया पाचा कर देना होता। तो आप कह रहे हो कौन सी कौन सी पावर, कौन सा हक, अरे वो ठीक है तुम क्या समझो, मतलब ऐसे जब, जब वो होते थोड़ी चीज़ें आने लग जाती होंगी ना, हक वाली बात, प्यार वाली बात, कौन किसको पसंद करता है, ऐसी वाली बात, तो ये थोड़ा सा ना मतलब छुपाने लग जाते होंगे, थोड़ा सा हाइड करने लग जाते होंगे, एकदम से ना ऐसा बोलते नहीं होंगे। तो ये कुछ इस किस्म के होंगे। और इनफैक्ट मुझे तो ऐसा लग रहा है इस बार को जो लोग देख रहे हैं ना, आपको पहले ही पता होगा आपके SPOUSE आपको प्रपोज़ करने वाले हैं, लेकिन लिटरली ना आप प्रपोज मोमेंट जो होगा ना वो आपकी लाइफ का सबसे फनीएस्ट मोमेंट होगा, <laughs> क्योंकि आपके SPOUSE को ना प्रपोज़ करना ही नहीं आया करेगा। वो लोग प्रपोज़ करने के लिए आएंगे भी ना तो वो लिटरली ऐसा हो जाएंगे जैसे कोई छोटा बेबी ना एग्ज़ाम देने को आया और उसको कुछ ही ना आता। <laughs> मतलब उनकी शक्ल देखकर आपको हंसी आ जाएगी, ऐसे होगा। बहुत शाय नेचर के होंगे अगर देखें तो। चाहे आपको यहाँ से लग रहा हो बहुत ज़्यादा मतलब राउडी किस्म के हैं, लेकिन प्यार के मामले में बहुत शर्मीले हैं, बहुत शर्मीले हैं। बल्कि आप तो इतना ही शर्माते जितना ये आपसे ज़्यादा शर्माया करेंगे, ये ऐसे होंगे, ठीक है। जैसे फाउंडेशन अचीवमेंट्स आ रहा है, अपनी लाइफ की कोई भी खुशी, आपकी लाइफ की कोई भी खुशी, आप दोनों एक दूसरे के बिना नहीं सेलिब्रेट करा करोगे, आप दोनों एक दूसरे के साथ ही सेलिब्रेट करा करोगे अपने परिवार सहित, ठीक है। और मुझे ऐसा लग रहा है कि I think वो ना जब भी कोई ऐसा इंसान, कोई भी ऐसी थर्ड पार्टी बीच में आती होगी, जब इनको पता चला कि ये ये फ़लाना फ़लाना आपको पसंद करता है या पसंद करने लग गया है, ऐसी उड़ती उड़ती खबर अगर इनको मिली है कहीं से, तो ये थोड़ा सा ना आ, समझ लीजिए इनके बिहेवियर में वैसे कोई चेंज नहीं आएगा। मतलब ऐसा नहीं कि मतलब ये बहुत रूड हो गए हैं या आपके साथ कुछ गलत व्यवहार कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। बट इनकी फैमिली या फिर इनके आसपास के लोग ना आपको बताने लग जाते होंगे कि आजकल ना कहीं खोया खोया सा रहता है, खोई खोई सी रहती है, हमें ऐसा लगता है कि थोड़ा सा ना ये परेशान है किसी चीज़ को लेकर, so you should talk to him and her, ठीक है। तो आपको ऐसा ना सुनने को जब मिलता होगा ना कि ये किसी परेशानी में है, मतलब कभी-कभी ये फीलिंग्स को शेयर भी कर दिया करेंगे कि किस चीज़ से इनसिक्योर हो रहे हैं, इनको ऐसे लोग नहीं आते पसंद, क्यों नहीं आ रहे हैं, वो रीज़न चाहिए ना बता रहे हो कि मतलब ऑब्वियसली आपको वो प्यार की नज़रों से देख रहे हैं तो ये नहीं चाहते इनके प्यार के साथ कोई ऐसा वो करे, लेकिन हाँ थोड़ा थोड़ा हिंट्स आपको मिल जाते होंगे कि इनके मन में कुछ ऐसा है जिसके लिए आप भी हाबर ताबर नहीं करोगे और ये भी नहीं करने वाले। अवेयरनेस, वो अवेयरनेस हो जाएगी ना आपको कि ठीक है हम दोनों के बीच अगर ये बात है तो इसमें कोई बुराई नहीं है, अच्छा ही है, क्योंकि मुझे पता है ये व्यक्ति अच्छा है, इसको पता है मैं अच्छी हूँ या मैं अच्छा हूँ, तो it's all right. हमें एक दूसरे को समझना चाहिए, एक दूसरे की फीलिंग्स को समझना चाहिए। इनफैक्ट कुछ ऐसे फ्रेंड्स भी होते हैं जो हमें कहते हैं यार ऐसा है क्या डोरे डालती रहती है, क्या डोरे डालता रहता है, तो ऐसे कभी कभी हमें जेन्युइन कंसर्न, अगर कोई ऐसा व्यक्ति है ना जो आपको मतलब लाइक करता है और वो आपको किसी प्रोग्राम पर लेकर जाना चाहता है, ठीक है, या चाहती है, आपके साथ कुछ क्षण अकेले बिताना चाहते हैं। ऑब्वियसली वो तो हो नहीं पाएगा। तो ऐसे लोगों के प्लान को कैंसिल करके ना ये क्या करते होंगे, आपके साथ कहीं घूमने फिरने का प्लान बना लिया करते होंगे, या आपको ना बिज़ी कर दिया करते होंगे, या कभी-कभी आपके बिहाफ पर ख़ुद बात कर लिया करते होंगे और ये कह दिया करते होंगे कि वो बिज़ी है, वो नहीं आ सकते। तो कोई कोई इनको ये भी कहते होंगे क्या तुम उसके असिस्टेंट बने रहते हो, मतलब आपके, तो कहते हो कि मैं असिस्टेंट भी बहुत अच्छा हूँ, तुम तो वो भी नहीं बन सकते। <laughs> तो मतलब आप समझ रहे हो ये कितना कभी कभी तो बहुत ऐठ में बोला करते होंगे, बहुत जैसे ना, जैसे बहुत ज़्यादा इनको मतलब ऐसा हो रहा हो कि इनको तो क्या मिल गया हो, ठीक है। बट हाँ, इनको पता है इनको क्या मिल गया, इनको दुनिया में जो बड़े मुश्किल से ऐसे हीरे लोग मिलते हैं ना, ऐसे हीरे लोगों में से आप भी एक छोटा सा हीरा हो जो इनको मिल गया है, तो वो नहीं चाहते इनके हीरो को कोई चुराए, है ना। Solitude and that it's, it's obvious कि आपको कोई ऐसा पसंद करता है, इनको ये बात पता चलती है और आपको नहीं पता चलती, तो आपको ना ये अकेले में भी बताया करेंगे कि ऐसा ऐसा मुझे पता चला है, तो you should maintain distance, ठीक है, कि आगे कोई बात बढ़े ना। और मैं तो कहता हूँ कट ऑफ कर दो, it's, it's better to cut off, तो थोड़ा सा सही रहेगा। लेकिन देखो मैं कोई फोर्स नहीं कर रहा तुम पे, तुम मेरे फ्रेंड हो जस्ट, तो कोई ऐसा फोर्स नहीं है, बट ठीक है, मुझे लगा कि मुझे अपने दोस्त को समझाना चाहिए। बट ये किस मोटिव से समझा रहे हैं वो तो आपको भी पता है। सॉलिट्यूड, सॉलिट्यूड इसलिए आ रहा है कि ना, आ, जैसे मान लो कभी-कभी ना आप इन्हें चिढ़ाया करते होगे, तो अगर ये बहुत चिढ़ जाते होंगे ना किसी तीसरे के नाम से, ये बात ही नहीं करते होंगे फिर आपसे। ये मतलब कहते होंगे मुझे अकेला छोड़ दो, ठीक है, तो मैं वो ज़्यादा प्रिय हो रहा है ना, या बहुत ज़्यादा प्रिय हो रही है, ओके it's all right, कोई बात नहीं, ओके। मतलब ये इतना चिढ़ जाते होंगे, जैसे होता है ना एक छोटे बच्चे के सामने मम्मी किसी दूसरे बच्चे की तारीफ़ कर दे तो बच्चा चिढ़ जाता है, ठीक है वही आपका बच्चा है <laughs> उसे ही प्यार कर लो, तो ऐसे हो जाते होंगे ये, ऐसे, चाहे ये क्लियरली ना बोल रहे हो लेकिन ये ऐसे ही हो जाते होंगे, रूठ जाते होंगे, रूस जाते होंगे, ये बड़े बड़े रूस जाते होंगे। <laughs> मतलब मज़ेदार आ रही है रीडिंग। इंट्यूशन, एक अच्छी बात यह है कि ना इनको इंट्यूशन हो जाती होगी कि अगर कोई गलत व्यक्ति आपकी ओर गलत इंटेंशंस लेकर आ रहा है तो ऐसे लोगों को तो ना ये मतलब वहीं की वहीं स्टॉप कर दिया करते होंगे। मान लो अगर कोई आपको ऐसा व्यक्ति स्टेयर कर रहा है और उनको नहीं पसंद आ रहा कोई आपको ऐसे स्टेयर करे, तो साथ सीधे डायरेक्ट बोलते होंगे कि ना नज़रें नीचे कर लो, नहीं तो इन नज़रों पे ना मैंने ताले लगा देने अच्छे वाले, ठीक है। तो ये सब बोल देते होंगे कभी-कभी रूड, बहुत रूड भी हो जाते होंगे कभी-कभी ऐसे लोगों से, जो शायद आपको पसंद नहीं आए, लेकिन ठीक है आपको ना पसंद आए चलेगा, लेकिन इनको नहीं चलेगा कि अगर कोई आपको ऐसी नज़रों से देखे, आपको you know ऐसा घूरे, इन्हें नहीं पसंद है बिल्कुल भी, बिल्कुल भी पसंद नहीं है इन्हें, ये बिल्कुल टॉलरेट नहीं कर सकते इस चीज़ को।
तो अच्छी है रीडिंग, हर किसी के देखो अपने पर्सपेक्टिव्स हो सकते हैं, आपको कुछ बातें इनकी अच्छी लगेंगी, कुछ नहीं अच्छी लगेंगी, लेकिन ये है ही ऐसे तो क्या करें, ये ओरिजिनलिटी अपनी दिखा रहे हैं यहाँ पर आज, ठीक है। अमेजिंग फूड, तो हाँ आपको ना बहुत मतलब ऐसा ना खिलाया पिलाया करेंगे, आप पूरा खुश से रखा करेंगे, ये ऐसे होंगे ये। और अगर कोई ऐसा मान लो अगर आप स्ट्रीट फूड या फिर आप कहीं भी थोड़ा खाने पीने जा रहे हैं तो और अगर कोई बीच में आया कि चलो मैं भी चलता हूँ फिर तुम्हारे साथ या मैं भी चलता हूँ, तो सीधा मना करते होंगे नहीं नहीं वो हमारा अपना प्राइवेसी होगा, प्लीज़ तुम, तुम बीच में मत आओ, सारा खाने का स्वाद भी ख़राब होगा और दिन भी ख़राब हो जाएगा। तो ऐसे कभी कभी बोल दिया करते होंगे, तो आप उन्हें समझाए अरे ऐसे नहीं बोलते, अरे मतलब मैंने थोड़ा ऐसे ही बोल दिया, ठीक है ना, बुरा लगता है तो लगता नहीं, मुझे नहीं कोई फ़र्क पड़ता। ओ मेरे दिल के चैन, चैन आए जब दिल को, दुआ कीजिए, कुछ ऐसा सॉन्ग है ना ये। कितना टेंशन लेते हो, जस्ट काम डाउन। तो अगर आप किसी चीज़ की टेंशन लिया करोगे ना, आपकी टेंशन को यूँ झट से हटा दिया करेंगे, और ये चीज़ ना कोई भी नहीं कर पाएगा आपकी लाइफ में। मतलब आपकी टेंशन्स को हटा देना और आपको एकदम से हैप्पी कर देना, ये इनको आता होगा। Thank you God, मतलब लिटरली ये भगवान को thank you बोलते होंगे जब ऐसे लोग ना अपने आप आपसे दूर हो जाते होंगे, ठीक है। Tears are coming from eyes full of emotions. बहुत कभी कभी रोते भी होंगे जब ऐसा मतलब कोई आप पर ऐसे आ रहा है ना, ठीक है, तो उनको नहीं पसंद होता होगा। लॉन्ग वेट, इनको पता है इन्होंने इतना इंतज़ार किया है, इतना इंतज़ार किया है एक उस पल के लिए जो अभी तक आया नहीं है, जिसके लिए इनको इंतज़ार है कि कब ये आपको प्रपोज़ करें। और उस बीच अगर कोई ऐसा आता है ना आपको इनसे अलग करने के लिए, तो ये नहीं कर सकते भाई, बर्दाश्त ये नहीं कर सकते हैं, ठीक है। स्ट्रेस बस्टर, ये आपके स्ट्रेस बस्टर होंगे। और आ, मैं भी चलूँ अपने ससुराल। <laughs> कभी कभी ना आपके साथ मजाक करा करते होंगे, लेकिन वो उस मजाक में ना सच्चाई बोल दिया करते होंगे ये, ठीक है। तो ऐसे होंगे ये। फियर, कभी कभी ना डर लगता होगा आपको खोने से, इनको डर लगता होगा काफ़ी ज़्यादा। लव कम फर्स्ट, प्यार सबसे पहले है, चाहे वो दोस्ती वाला हो, चाहे वो you know husband wife वाला हो या वो लवर्स वाला हो, प्यार पहले आता है इनके लिए। ऑनेस्टी, ऑनेस्ट बहुत है। देखो सच बोला करते होंगे, वो सच से अगर आपको दिक्कत हो रही है तो मुझे नहीं पता, लेकिन वो सच बोलते होंगे जो उनको महसूस होता है, ठीक है। वो आप पर पूरा विश्वास करते हैं, लेकिन वो किसी दूसरे इंसान की इंटेंशंस पर बिल्कुल विश्वास नहीं कर सकते हैं। Tears of love and respect, ये जो आंसू होंगे ना, ये प्यार और इज़्ज़त के होंगे, ठीक है, कि आपने आकर उनकी लाइफ को कितना अच्छा करा है, तो वो नहीं चाहते कि कोई ऐसा व्यक्ति दूर होए जिस व्यक्ति ने मेरे पर इतने उपकार किए हैं, ठीक है, वो नहीं चाहते हैं बिल्कुल भी।
ओके, यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, आ, होश में हूँ लेकिन बेहोश होने, बेहोश का नाटक करने में मज़ा बहुत आता है। <laughs> कभी कभी ना जानबूझ के बीमार हो गए, जैसे कहीं सपोज़ इनको पता चला आप और आपके फ्रेंड्स और उन्हीं फ्रेंड सर्कल में ऐसा व्यक्ति भी है जो आपको पसंद करता है, आज कहीं बाहर जाने का प्रोग्राम बना हुआ है और ये पड़ गए, इन्होंने थोड़ा कर लिया नाटक कि ये बीमार हो गए, तो ऑब्वियसली आप उनके साथ थोड़ी जाओगे, आपके लिए मेन प्रायोरिटी ये रखते हैं, तो आप इनसे मिलने जाओगे। और जब बाद में आपको पता चले कि ये बीमार नहीं थे तो आप चाहे इन पर कितने लाख गुस्सा निकालो, लेकिन ना इन्हें पसंद होगा आपको ना। कभी कभी ऐसे रोक, आपका हाथ पर ना रोक लिया करते होंगे, फिर एकदम से झटक दिया, एकदम से ऐसे तो छोड़ दिया करते होंगे, मतलब वो फीलिंग्स आएंगी भी बाहर लेकिन अंदर भी बहुत जल्दी ले लिया करते होंगे, ऐसे होंगे ये। तेरे नैना बड़े कातिल मार ही डालेंगे, एक सॉन्ग आ रहा है आप लोगों के लिए, बहुत अच्छा है, मतलब रीडिंग बहुत प्यारी आई है। I hope आप सबको बहुत अच्छी लगी होगी ये रीडिंग, जिसमें बहुत सारी फीलिंग्स भी आई और बहुत सारे, बहुत सारा कुछ आपको पता भी चला। तो अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी हो लाइक Subscribe Comment ज़रूर करिएगा। अभी के लिए बाय, ठीक है, जय श्री राधे कृष्णा, हरि बोल, श्री राधे।